हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं हूं आपका साथी गौरव और आप देख रहे हैं अपडेट्स इंडिया। साथियों, काफ़ी लंबे समय से डीसी रेट भर्तियों का इंतज़ार था और वो इंतज़ार अब आपका पूरा हो चुका है। हरियाणा में एक डीसी रेट की भर्ती आ चुकी है जिसमें क्लर्क, सहायक लेखाकार, सुपरवाइजर, विभिन्न जो पद हैं उनके ऊपर एक डीसी रेट भर्ती आ चुकी है जिसकी लास्ट डेट बहुत जल्द यानी 16 जून 2020 है। एक कम समय में आपको डीसी रेट भर्ती के लिए कम समय के साथ फॉर्म भरवाए जा रहे हैं, जिसके लिए समय कुछ कम दिया गया है, लेकिन आपको बिना किसी इंतज़ार के आपको ये फॉर्म भर देना है यदि आपको डीसी रेट भर्ती का इंतज़ार था। एक बड़ी खुशखबरी है। तो ये पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिरी तक देखें और यदि आप अपडेट्स इंडिया यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली इस प्रकार की जॉब इन्फॉर्मेशन से भी संबंधित वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो साथी डीसी रेट भर्तियों का इंतजार कर रहे थे उन तक ये भर्ती पहुंच सके। ये जो भर्ती है वो requirement of the post of clerk and other Red Cross समिति रोहतक के में ये जो है डीसी रेट की भर्ती निकली हुई है, जिसकी लास्ट डेट 16 जून मैंने आपको पहले ही बता दी है, जिसमें क्लर्क, सहायक, सुपरवाइजर, कार्यालय सहायक, लेखाकार, social worker, staff nurse, music teacher, विभिन्न जो पद हैं उनके लिए जो ये भर्ती निकली है, जिसमें योग्यता स्नातक पास और डिप्लोमा पास मांगी गई है। अब मैं आपको अलग-अलग बता देता हूँ। सबसे बड़ी बात आएगी आपके सामने फॉर्म कहाँ मिलेगा वो भी मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगा। सबसे पहले सुपरवाइजर के लिए, इसके लिए आपको ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है। आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं या कॉमर्स से हैं, आपको स्नातक पास होना ज़रूरी है। और जो एज है वो सभी में 18 से लेकर के 42 साल मांगी गई है। जो सैलरी है वो डीसी दर, जिसे हम डीसी रेट बोलते हैं, लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये से सैलरी स्टार्ट होती है और अड़तीस हज़ार रुपये तक इनमें सैलरी डिवाइडेशन है, जो अलग-अलग कैटेगरी वाइज बांटी गई है। कैटेगरी वन, टू, थ्री और फोर उसके अनुसार बांटी गई है। तो सुपरवाइजर जो है वो कैटेगरी थर्ड में आता है, तो लग जो ये इसके लिए ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। अगला जो पद है वो क्लर्क पास है, इसके लिए भी आपको ग्रेजुएशन पास होना चाहिए तथा कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। इसके लिए कोई डिप्लोमा नहीं मांगा गया है, केवल आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। अगली जो पद है वो कार्यालय सहायक व लेखाकार की है। इसके लिए भी बीकॉम होना चाहिए और कंप्यूटर व लेखा कार्य का आपको बेसिक नॉलेज यानी ज्ञान होना चाहिए, लेकिन इसके लिए आपको बीकॉम होना जरूरी है। बीकॉम होना ही जरूरी है कार्यालय सहायक व लेखाकार के लिए। अगला है सोशल वर्कर, इसके लिए आपके पास एमएसडब्ल्यू हो या फिर आपने समाज शास्त्र में एमए किया हुआ हो, पोस्ट ग्रेजुएट इन समाज शास्त्र। अगली जो है वो स्टाफ नर्स है, इसके लिए बीएससी नर्सिंग हो या फिर आपको जीएनएम हो।
अगली लास्ट पद है वो है म्यूजिक या योगा टीचर। इसके लिए आपके पास ग्रेजुएशन पास होना चाहिए और संगीत और योगा, इनमें यदि आप म्यूजिक के लिए पढ़ रहे हैं तो आपके पास म्यूजिक में डिप्लोमा और यदि आप योगा के लिए कर रहे हैं तो योगा में डिप्लोमा होना ज़रूरी है। ये तो हो गई इनके लिए क्वालिफिकेशन। क्या क्वालिफिकेशन किस पद के लिए मांगी गई है? बेसिक जो ग्रेजुएशन पास होना चाहिए उनके लिए है, साथ में विभिन्न जो अलग अलग है उनके लिए डिप्लोमा मांगा गया है। इन दोनों के लिए आप ग्रेजुएशन पास, इसके लिए बीकॉम होना ज़रूरी है। सोशल वर्कर के लिए एमएसडब्ल्यू या फिर एमए समाजशास्त्र में, स्टाफ नर्स के लिए बीएससी नर्सिंग या जीएनएम और म्यूजिक योगा, योगा टीचर के लिए इसमें डिप्लोमा होना ज़रूरी है। जो आयु में जो छूट दी जाती है वो विभिन्न जो हरियाणा सरकार नियम अनुसार दी जाती है वो छूट आपको मिलने वाली है। अब इसके लिए फ़ीस निश्चित की गई है दो सौ पचास रुपये का जो बैंक ड्राफ्ट है वो Indian Red Cross Society district branch Rohtak के जो है उसमें आपको ये जम पक्ष में जो है बैंक ड्राफ्ट कटवाना होगा और जो बैंक ड्राफ्ट है उसके पीछे अपना पद का नाम, अपना नाम, पूरा पता और मोबाइल नंबर आपको लिखना होगा। जो आवेदन जो पत्र है, जो फॉर्म है वो भेजने का पता है वो है secretary district Red Cross Society civil road Arya Nagar Rohtak one two four double zero one Haryana. ये जो है ये पता है जहाँ पर आपको अपना फॉर्म है वो भेजना है। इसके या तो आप स्वयं जमा करवा सकते हैं या फिर आप डाक के माध्यम से जमा करवा सकते हैं। अब आती है बात आपको फॉर्म कहाँ मिलेगा। आपको फॉर्म किसी भी ऑफलाइन स्टोर पर मिल सकता है या फिर हमसे लेने के लिए सत्तर पंद्रह तीन सौ चालीस छः सौ छिहत्तर जो व्हाट्सअप बिजनेस अकाउंट है इस पर आप ये फॉर्म ले सकते हैं। आपको अपने डेट नाम भेजना होगा, साथ ही आपको लिखना होगा रोहतक जो डिस्ट्रिक्ट रेड क्रॉस सोसाइटी है उसका फॉर्म चाहिए आपको। इस नंबर के जरिए आपको फॉर्म अवेलेबल करवा दिया जाएगा जो एक सामान्य शुल्क के साथ आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इसके लिए जो पता है वो आप मैंने आपको बता दिया है। इस पते पर आपको फॉर्म भेजना है, पूरा जो फॉर्म है वो भरना है। उसके साथ आपकी जो भी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। सेकंड है आपका यदि जाति कैटेगरी लागू है, जाति प्रमाण पत्र लागू है, वो आपको अटैच करना है, वो भी सेल्फ अटेस्टेड करना है। थर्ड है दो सौ पचास रुपये का जो बैंक ड्राफ्ट है वो आपको अटैच करना है। फिर उस यदि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो वो भी आपको अटैच करना है, वो भी आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है। या फिर कोई अन्य कैटेगरी में सर्टिफिकेट हो, कोई भी अन्य प्रमाण पत्र हो, वो भी आप अटैच करना चाहें तो आप उसे सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी अटैच कर सकते हैं। और लास्ट जो है वो आपको एक सेल्फ एड्रेस, अपना स्वयं का लिखा हुआ पता जो है उसके ऊपर एक डाक टिकट लगा करके वो आपको इसके ऊपर सॉरी डाक टिकट नहीं लगाना है, ओनली आपको सेल्फ एड्रेस, जो सेल्फ एड्रेस है वो लिफाफा आपको भेजना है। इसके ऊपर कोई डाक टिकट नहीं है, सिर्फ आपको अपना जो छोटा लिफाफा लेना है, उसके ऊपर अपना एड्रेस लिखना है, आपका जो एड्रेस है वो लिखना है और वो भी इसी फॉर्म के साथ आपको भेजना है। फॉर्म जो है उसके बाहर आपको लिखना है application for the post of, अपनी पोस्ट का नाम लिखें। जो आप जो भी फॉर्म भर रहे हैं वो सभी बड़े अक्षरों में भरें, बिल्कुल साफ भरें, किसी भी प्रकार की कटिंग या ओवर राइटिंग बिल्कुल भी ना करें। और जो ये निर्देश है इसको बिल्कुल आपको साथ नहीं भेजना है। ये फ़िलहाल एक वर्ष के लिए जाएगी, लिए जाएगी, जिसे आगे बढ़ाया भी जा सकता है। यानी जो ये फॉर्म है या अभी ज्वाइनिंग है ये ओनली एक वर्ष के लिए दी जाती है। उसके बाद में डीसी रेट में हर प्रकार यही होता है, फर्स्ट वन ईयर, फिर उसके पास आपकी बढ़ती जाती है आपकी योग्यता और आपके एक्सपीरियंस कार्य अनुभव के अनुसार। तो अब आपको सबसे पहले फॉर्म भरना है। फॉर्म के साथ अपने सभी डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटेस्टेड, अपना एक दो सौ पचास रुपये का जो आपको लागू है तो आपकी फ़ीस, आपका यदि कैटेगरी लागू है कैटेगरी, और आपको एक सेल्फ एड्रेस अपना स्वयं पता लिफाफा बिना डाक टिकट के इसके साथ लगाना है। ये सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको फॉर्म आप स्वयं भी जमा करवा सकते हैं या फिर आप डाक के माध्यम से भी भेज सकते हैं, लेकिन आपको सोलह छः से पहले पहले पहुंचाना है। तो साथ ही यही जो सूचना थी आप लोगों तक, इसी जो भर्ती है इसकी संबंधित सूचना आप लोगों तक शेयर करनी थी। आशा करता हूँ कि आपको ये भर्ती भी अच्छी लगी होगी और आपके लिए कारगर भी साबित होगी। इस भर्ती से संबंधित किसी भी सहायता के लिए, फॉर्म लेने के लिए या अन्य कोई फॉर्म भरने में प्रॉब्लम आए, आप मुझे कमेंट्स करें, मैं आपके सॉल्यूशन ज़रूर कोशिश करूँगा। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि आप इस प्रकार की वीडियो चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप अपना लाइक का बटन दबा करके हमें मोटिवेशन प्राप्त करें ताकि हम भविष्य में इस प्रकार की वीडियो आप तक पहुंचाने के लिए और अधिक कोशिश कर सकें। आपने वीडियो यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।